हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग और स्वागत है आपका Aaj Ki Tazaa Khabar में। यह वीडियो न्यूज़ एनालिसिस का है और इसमें हिंदू के आर्टिकल्स और indianexpress के आर्टिकल्स को हम लोग डिस्कस करते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। और एडिटोरियल का वीडियो ऑलरेडी अपलोड हो गया है और आज काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट एडिटोरियल्स हैं, तो आप प्लीज़ आप उस, उस वीडियो को ज़रूर देखें, ठीक है। और उसमें आपको क्वेश्चन भी मिल जाएगा, एक क्वेश्चन और एक क्वेश्चन आपको इस वीडियो में मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम लोग कोट को देखते हैं और कोट के लिए मैं सुधांशु को thank you बोलूँगा। सो thank you Sudhanshu, आपने बहुत अच्छा कोट भेजा है। तो चलिए अब कोट को डिस्कस करते हैं। तो हमारा कोट है, do it for the people who want to see you fail. तो अगर कभी-कभी ऐसा होता है कि हमारे पास मोटिवेशन की काफ़ी ज़्यादा कमी हो जाती है और हम लोग पढ़ाई की तरफ ज़्यादा फोकस नहीं कर पाते या फिर जो भी काम कर रहे हैं उसकी तरफ ज़्यादा फोकस नहीं कर पाते, तो उस केस में हमारे लिए यह एक बहुत ही अच्छा खासा मोटिवेटिंग लाइन हो सकता है कि हम लोग, जो लोग हम लोगों को फेल करते हुए देखना चाहते हैं उनके फेस को आप याद करिए और उनके, उनको गलत प्रूव करने के लिए आप वापस से अपना जो भी काम कर रहे हैं उसके पीछे लग जाइए। तो ये आपके लिए बहुत ही ज़्यादा मोटिवेटिंग कोट हो सकता है। और अगर आपके सामने अगर कोई, अ, मतलब बोर्ड टाइप का है या फिर कोई, अ, अगर पीस ऑफ पेपर लगाने की जगह है, बुलेटिन बोर्ड टाइप्स, तो आप वहाँ पे इसको, अ, कट आउट करके या हाथ से लिख कर भी आप डाल सकते हैं। तो आपको रोज़ के रोज़ एक मोटिवेशन मिलेगा। तो चलिए, अब चूँकि आज बहुत सारे एडिटोरियल्स हैं, बहुत सारे आर्टिकल्स हैं सॉरी, तो उसको हम लोग एक बार ज-, जल्दी जल्दी से डिस्कस करते हैं। और जो पीएम केयर्स वाला आपका जो एडिटोरियल था कल indianexpress का, तो उसका मैं एक अलग ही वीडियो बना दूंगा, ठीक है, वही बेटर रहेगा रादर देन, अ, मतलब इसमें इंक्लूड करने के चक्कर में, क्योंकि और ज़्यादा लंबा ये वीडियो हो जाएगा। तो चलिए अब आर्टिकल्स को देखते हैं। तो सबसे पहला आर्टिकल जो हमारा है वो चाइना से और इंडिया का जो स्टैंड ऑफ है उसी से रिलेटेड है। तो हम लोग देख सकते हैं कि China reaches accord with India on LAC spat. तो यहाँ पे बेसिकली बोला क्या जा रहा है कि बीजिंग ने बोला है कि एक पॉजिटिव कंसेंसस जो है वो लास्ट वीक ही रीच कर ली गई थी और इंडिया, इंडियन गवर्नमेंट ने जब ये अनाउंस किया था कि दोनों साइड जो हैं एक तरह से बातचीत कर रहे हैं, तो उसके नेक्स्ट डे ही इन्होंने एक तरह से एक एग्रीमेंट रीच कर लिया था और उन्होंने कोशिश किया था कि जल्दी से ये वाला जो डिस्प्यूट है ये सॉर्ट आउट हो जाए। इसके बाद चाइनीज़ की जो फॉरेन मिनिस्ट्री है उन्होंने बोला है कि वो चाहते थे कि दोनों साइड जो है वो हैंडल करे सिचुएशन को प्रॉपरली और उसके बाद in line with the agreement, जो कि एग्रीमेंट हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि, अ, दोनों ग-, दोनों प्रेसिडेंट जो थे, अ, चाइना के, अ, शी जिनपिंग और हमारे, अ, प्रधानमंत्री के बीच में एक जो वुहान समिट हुआ था उसमें और उसके बाद मामल्लापुरम में हुआ था, तो यहाँ पे भी एग्रीमेंट साइन हुए थे कि कोशिश करना है कि जो भी हमारे पास हमारे बीच में प्रॉब्लम और कॉन्फ्लिक्ट हो उसको डिस्प्यूट में कन्वर्ट नहीं होने देना। तो इसी को ध्यान में रख के कोशिश करें कि स्टैंड ऑफ ये ज़्यादा बढ़ ना पाए। और आगे हम वही देख सकते हैं कि अगर आप देखिएगा तो जो साइट ऑफ कॉन्फ्लिक्ट है यहाँ पे बोला तो जा रहा है कि वो, मतलब एक अकॉर्ड को रीच करने की कोशिश की जा रही है और एक अकॉर्ड रीच भी हो गया है, पर वही है कि अगर आप देखिएगा तो डिफरेंट साइट्स ऑफ कॉन्फ्लिक्ट से रिलेटेड जो भी इन्फॉर्मेशन है तो स्पेसिफिक्स नहीं दिया गया है अभी तक। तो अभी देखते हैं, ये न्यूज़ इन ट्रांजिशन है, आगे क्या होता है। तो इसी पे आपको क्वेश्चन मिल जाएगा। कल मैंने क्वेश्चन दिया था पर किसी ने लिखा नहीं, मतलब मैक्सिमम एक, एक बंदे ने लिखा था, वेद ने लिखा था बस। तो आपको मैं वापस से वही क्वेश्चन दे रहा हूँ जिससे आप उस क्वेश्चन को वापस से इंक्लूड कर पाएँ।
तो न्यूज़ एनालिसिस में जो हमारा क्वेश्चन रहेगा कि how the present stand off between India and China is going to shape the bilateral relationship between both the countries. तो ये जो स्टैंड ऑफ है ये किस तरह से हमारा जो फ्यूचर रिलेशनशिप है चाइना के साथ उसको किस तरह से शेप करने वाला है, ये आपको मेंशन करना है और आपको अच्छे तरीके से लिखना है। कल आप, कल मुझे नहीं मिले थे कॉपीज, इसलिए मैंने इस क्वेश्चन को वापस से पोस्ट किया है ताकि आप इसको वापस से लिख लो, क्योंकि अगर मैं पोस्ट करूँ क्वेश्चन और आप लिखो ना तो फिर फ़ायदा ही नहीं होगा। ठीक है, तो चलिए अब हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल पर जल्दी से चलते हैं। सॉरी, हाँ, तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि ये वाला तो आर्टिकल डिस्कस कर लिया। अब यहाँ पे हम लोग देख रहे हैं कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड यहाँ पे न्यूज़ दिया है कि Covid nineteen turns India's urban blight. और यहाँ पे बताया जा रहा है कि अगर आप देखिएगा तो मुंबई, दिल्ली, चाइना, चेन्नई और अहमदाबाद में केसेस जो हैं वो टोटल 1.25 लाख पहुँच चुके हैं और यहाँ पे डेथ्स जो है वो 4200 के आसपास है। तो ये अगर आप नंबर को आप परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो 43% of the total over overall cases आप देख सकते हो कि इन्हीं चार सिटीज़ में हैं। तो हम देख सकते हैं कि ये जो मेट्रोपॉलिटन सिटीज़ हैं यहीं पर अगर आप कह सकते हो कि मतलब सबसे बड़ा हॉटस्पॉट तो यही होकर रह गया है। इसके अलावा आपको डेली इंक्रीज देखिएगा तो डेली इंक्रीज बहुत ज़्यादा हो रहे हैं केसेस में और डेथ्स में भी, मतलब वेडनेसडे को तो बहुत ज़्यादा हाई हो गया, अराउंड 11,000 लोग एक तरह से इन्फेक्टेड हुए पाए गए। और इसके अलावा अगर आप देखिएगा तो टोटल नंबर ऑफ केसेस जो है वो 2.86 लाख हो गया, मतलब इसको 2.87 आप बोल सकते हो। और डेथ्स जो है वो ऑब्वियसली बढ़ी जा रहे हैं और ओवरऑल टैली जो है वो 8100 के आसपास हो गया है। तो वही है कि हम नंबर ऑफ डेथ्स बढ़ते जा रहे हैं। अब देखना है आगे कि यह जो अनलॉक 1.0 है या इसमें, इसमें किस तरह से यह जो कोविड नाइन्टीन का इन्फेक्शन है यह कंट्रोल हो पाता है। तो अब हम आगे बढ़ते हैं। तो आगे यहाँ पे गुजरात से रिलेटेड एक अच्छी न्यूज़ यह है कि Gujarat pride grows as it now host 674 Gir lions. तो अब जो है यहाँ पे 674 नंबर ऑफ हो गए हैं गिर लायंस के। और यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि number of Asiatic lions in Gir forest जो है वो गुजरात में, उसमें अगर आप देखोगे तो 30% का, नियरली 30% का इंक्रीज आया है। एग्जैक्ट यहाँ पे 29% बोल रहे हैं, पर आप नियरली 30% याद रखो, पर ये वाला फिगर 29 का याद रखना। और ये जो 30% का एक तरह से नियरली बताया जा रहा है इंक्रीज, यह 2015 से 2020 के बीच में ये हुआ है। और यह बोला जा रहा है कि यह हाईएस्ट राइज है between two two census year. तो दो सेंसस ईयर के आप बीच में बहुत सबसे ज़्यादा हाईएस्ट है। तो इस कारण से ये बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन जाता है। और यहाँ पे आप देख रहे हैं कि किस तरह से यहाँ पे बार डायग्राम बनाया हुआ है इन्होंने। नाइनटीज नाइनटी, नाइनटीन नाइनटी में two eighty four case, two eighty four lions ही थे गिर लायंस, पर अगर आप देखोगे तो ट्वेंटी ट्वेंटी में मतलब, मतलब अराउंड कितने ईयर्स हो गए, तो ten plus twenty thirty years में आप देख सकते हो कि 30% का इंक्रीज हुआ है। तो यहाँ पे 674 हो गया हुआ है। ठीक है, तो यहाँ पे वही सारी डिटेल्स दी हुई हैं। और यहाँ पे एक्स्ट्रा अगर आप देखोगे तो यहीं बताया जा रहा है कि यह जो सौराष्ट्र का जो लैंडस्केप है इसी एरिया में बहुत ज़्यादा पाए जाते हैं। और यह जो एक्सपेंस है अराउंड 30,000 स्क्वायर किलोमीटर्स का है। और स्टेट फॉरेस्ट डिपार्टमेंट ने यही बोला है कि 674 मेल्स, फीमेल्स और कब्स पाए गए हैं। 2015 में यह 523 लायंस हुआ करते थे। और वही है कि एक्सपेंशन भी बढ़ गया है, मतलब 22,000 स्क्वायर किलोमीटर से बढ़ के यह 30,000 स्क्वायर किलोमीटर हो गया है। तो मतलब एरिया भी इनका काफ़ी ज़्यादा बढ़ गया है। इसके अलावा वही है कि फॉरेस्ट ऑफिशियल ये बोल रहे हैं कि there has been a consistent increase in the population and distribution. तो ये भी एक बहुत अच्छी न्यूज़ है। इसके अलावा यहाँ पे जो आ, मतलब मेल और फीमेल का रेशियो है यह भी हेल्दी बताया जा रहा है। और गिर रीजन में देखिएगा तो 161 मेल्स हैं वर्सेस 260 फीमेल्स, तो यह भी काफ़ी अच्छा एक नंबर है। तो इसके बाद हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं।
नेक्स्ट आर्टिकल हमारा है display fee bed capacity details outside hospitals. तो यहाँ पे बोला क्या गया है कि जो लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं दिल्ली के, तो ऑलरेडी हम लोग जानते हैं कि लेफ्टिनेंट गवर्नर और दिल्ली के जो चीफ मिनिस्टर उनके बीच में ये प्रॉब्लम्स आ गई थी रिलेटेड टू कि रेसिडेंट्स को ही सिर्फ हॉस्पिटल में एडमिट किया जाए। तो यहाँ पे यही है कि लेफ्टिनेंट गवर्नर ने ऑलरेडी बोल दिया था कि ऐसा कुछ नहीं है, रेसिडेंट के बेसिस पे हेल्थ केयर फैसिलिटीज़ को प्रोवाइड नहीं किया जाएगा। और इन्होंने एक नया डायरेक्शन ये दे दिया है कि जितने भी हॉस्पिटल होंगे वो आउटसाइड में एक एलईडी के फॉर्म में बोर्ड लगाएंगे और उस बोर्ड पे वो डिस्प्ले करेंगे कि कितनी बेड कैपेसिटी है, क्या डिस्प्ले मतलब क्या फी लगाने वाले हैं वो लोग, ठीक है। और ये सारी चीज़ें, और साथ के साथ कॉन्टैक्ट नंबर भी रहेगा कि किस पर्सन को कॉन्टैक्ट करना है, जिससे अगर एडमिशन से रिलेटेड कोई भी चाहिए होगी इन्फॉर्मेशन। तो ये भी है चीज़ इंपॉर्टेंट। तो ये एक अच्छा स्टेप मान सकते हैं और इससे वही है कि जो लोगों को प्रॉब्लम हो रही है उनके प्रॉब्लम्स को सॉर्ट आउट करने में आसानी होगी। इसके अलावा बोला गया है यहाँ पे कि सरप्राइज चेक्स भी किया जाएगा। तो सरप्राइज चेक्स किनको डायरेक्ट किया गया है, तो दिल्ली डिजास्टर मैनेजमेंट अथॉरिटी को बोला गया है कि जो लोग जो ये डायरेक्शन दिया गया है, इस डायरेक्शन ये सही से इंप्लीमेंट हो रहा है या नहीं आ रहा, या इसके अलावा जो आप जो भी एलईडी बोर्ड पे जो भी डेटा दे रहे हैं वो सही दे रहे हैं नहीं दे रहे हैं, तो उसके लिए सरप्राइज चेक्स को करने की ज़रूरत यहाँ पे बताई गई है। और यहाँ पे वही बोला गया है कि इससे होगा क्या कि जो भी मतलब जेन्युइन पेशेंट होंगे उनको एडमिशन देना ही नहीं होगा और सही चार्जेस भी उनको चार्ज किया जाएगा, ठीक है। तो अब नेक्स्ट आर्टिकल पे चलते हैं। तो नेक्स्ट आर्टिकल में यह बोला जा रहा है कि चाइना डिसरिगार्डेड हिस्टोरिक कमिटमेंट्स और नकुला। तो नकुला जो पास है जो सिक्किम में है, इसके बारे में यहाँ पे बताया गया है। और यहाँ पे बोला जा रहा है कि ये जो आप देखोगे यहाँ पे नकुला से रिलेटेड यहाँ पे इन्होंने हिस्टोरिक चीज़ ये बताई है कि यह जो हिस्टोरिक सिक्किम तिब्बत कन्वेंशन है उसकी उसमें ही यहाँ पे साइन किया गया था और इसमें ही बताया गया था जो 1890 में किया गया था, इसमें ही इंडिया का जो ओनरशिप का प्रूफ है इस टेरिटरी का वो दिया गया है। तो इसी अगर आप देखोगे तो इसी हिस्टोरिक कमिटमेंट को हमेशा से वो मानता है। और जब से चाइना ने तिब्बत को ऑक्यूपाई किया है तब भी चूंकि ये तिब्बत के साथ हमारा एक तरह से कमिटमेंट था, तो यह चाइना ने ऑक्यूपाई किया तो चाइना के साथ भी हो गया। तो यही है कि यहाँ पे मतलब अगर आप देख सकते हो तो बोला ये जा रहा है कि चाइना ने यह इसी हिस्टोरिक कमिटमेंट को डिसरिगार्ड किया है, ठीक है। आगे यहाँ पे अगर आप देखोगे तो 2017 वाला जो डोक-, डोकलाम कॉन्फ्लिक्ट हुआ था, जो जिसमें इंडिया, भूटान और चाइना ट्राई जंक्शन पे हुआ था, तो इसमें भी यही बोला गया था कि जो भी अगर आप देखोगे जो भी बाउंड्रीज है उसको फाइनलाइज करने का जो भी स्टेप्स लिया लेना है वो लिया जा रहा है। और ये किन्होंने बोला था, तो उस टाइम पे एस जयशंकर हमारे फॉरेन सेक्रेटरी हुआ करते थे, तो उन्होंने ये बताया था। और इसके लिए स्टैंडिंग कमेटी भी बोला था उन्होंने कि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी जो है उनको इन्फॉर्म करके बताया था कि जो भी स्टेप्स ज़रूरत पड़ रहे हैं वो लिया जा रहा है। आगे यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि अगर आप देखिएगा तो ये जो कन्वेंशन था इसके आर्टिकल वन में ही ये मेंशन किया हुआ है कि यहाँ पे आप देख सकते हैं, मैं पढ़ के बताता हूँ। The boundary of Sikkim and Tibet shall be the crest of the mountain range separating the waters flowing into the Sikkim Teesta and it it its affluents from water flowing into the Tibetan Mo Chhu and northward into other rivers of Tibet. तो यहाँ पे एक तरह से ये क्या कर रहे हैं, कोशिश कर रहे हैं कि यहाँ पे डायरेक्शन जो भी मतलब वो एक डिमार्केशन करने की कोशिश कर रहे हैं कि कहाँ से कहाँ तक का एरिया एक तरह से कवर होने वाला है, ठीक है। अब यहाँ पे वही बताया जा रहा है एंड में कि इंडिया जो है ये 1890 का जो ट्रीटी है इसी को बेसिस ऑफ द अलाइनमेंट मानता है और इसी ट्रीटी को बोला जा रहा है कि एक तरह से अगर इसको सही से इंप्लीमेंट कर दिया जाए तो डिमार्केट हो जाएगा वो एरिया। और यहाँ पे वही है कि अगर आप देखिएगा तो प्रेजेंटली अगर आप सिचुएशन देख रहे हैं तो यहाँ पार्शली इंप्लीमेंट हो पाया है ऑन the ground, ये पूरी तरह से इंप्लीमेंट नहीं हो पाया, इसी कारण से कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बना हुआ है। इसके बाद जो न्यूज़ है वो इंपॉर्टेंट न्यूज़ यह है कि मॉस्को ने यह बोला है कि वो जो इंडिया और चाइना के बीच में डिस्प्यूट चल रहा है उसको वो उसमें वो इंटरफेयर नहीं करेंगे और वो चाहेंगे कि इंडिया और चाइना जो है वो बायलैटरली इस इशू को अगर, अगर सॉर्ट आउट कर ले तो वही बेटर रहेगा। और यहाँ पे इनका वही कहना है कि ऑफिशियल पोजीशन यही रहेगी कि बायलैटरल डिस्प्यूट में कोई वो ज़्यादा एक तरह से अड़ंगा नहीं अड़ाएंगे और जो भी, जो भी चीज़ें हैं वो बायलैटरली सॉर्ट आउट हो जाए वही बेटर होगा और इसलिए वो रशिया जो है वो इंटरफेयर नहीं करेगी। तो इतना ही इन्फॉर्मेशन है हमारे पास और ज़्यादा इसके ऊपर में डिटेल डिस्कस करने की ज़रूरत नहीं है। हाँ वही है कि अब वो जी सेवन वाला जो एक एडिटोरियल मैंने आपको पढ़ा है तो वहाँ पे चूंकि रशिया का इन्वॉल्वमेंट बढ़ रहा है तो उस कारण से ये एक इंपॉर्टेंट न्यूज़ बन जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल देखते हैं। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि US report takes note of CAA NRC। तो यहाँ पे हुआ क्या है कि एक यूएस की रिपोर्ट आई थी कुछ टाइम पहले और उसमें हुआ क्या था, और उस रिपोर्ट का पहले नाम देख लेते हैं। तो उस रिपोर्ट का नाम था, यहाँ पे देख सकते हैं एक second, inter, international religious freedom report, यह रिपोर्ट दी गई थी। और इस रिपोर्ट में क्या हुआ था कि बोला गया था कि इंडिया को एक लेवल नीचे डाउनग्रेड करने की बात कही गई थी और लोएस्ट ग्रेड दिया गया है रिलीजियस फ्रीडम के हिसाब से, तो कंट्री ऑफ पार्टिकुलर कंसर्न या सीपीसी में डाल दिया गया था। तो इसमें वही है कि इसमें बहुत सारी चीज़ें को कंसर्न, कंसर्न में लिया गया था पिछले साल। जैसे फॉर एग्जांपल आप देख सकते हैं कि Jammu and Kashmir citizenship amendment act था, इसके अलावा आप बोल सकते हो जम्मू एंड कश्मीर का इशू और सिटीजनशिप अमेंडमेंट एक्ट हो गया, इसके अलावा एनआरसी का जो है that is national register of citizens. तो ये सारी चीज़ें आप देख सकते हो कि इसमें इन्होंने इंक्लूड किया था। साथ के साथ आप देख सकते हो कि मॉब लिंचिंग का कॉन्सेप्ट यहाँ भी था और उसको भी यहाँ पे इन्होंने इंक्लूड किया था जो इंडिया में काफ़ी ज़्यादा प्रेवलेंट था लास्ट ईयर। और इसके अलावा अगर आप देखोगे तो काउ, काउ विजिलेंटिज्म को भी इन्होंने ध्यान में रखा था। और वही है कि एंटी कन्वर्जन लॉज और ये सारी चीज़ों से रिलेटेड मतलब सभी चीज़ों को इन्होंने परस्यू में लिया था और उसके बाद ही ये जो मतलब डाउनग्रेड करने की बात है ये इन्होंने डिसाइड किया था। तो यहाँ पे वही है कि अब अगर आप देखोगे तो ये सारी चीज़ें तो हो गई। इसके अलावा बाबरी मस्जिद डिसीजन जो हो गया सुप्रीम कोर्ट का, उसको भी इन्होंने ध्यान में लिया, सबरीमाला का इशू। तो यहाँ पे अब ये देख रहे हो कि ये जितने भी पॉइंट्स यहाँ पे उठाए गए हैं ये सारे पॉइंट्स आप देखोगे ना तो कहीं ना कहीं ये आप रिलीजन, रिलीजियस फ्रीडम से रिलेटेड आपको मिल जाएंगे। तो इसको आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा, अगर इससे रिलेटेड कोई भी रिलीजियस फ्रीडम से रिलेटेड क्वेश्चन बन-, बनता है तो इस कारण इसमें आप लास्ट ईयर में जो जो डेवलपमेंट्स हुए हैं इसको आप यहाँ से ही देख सकते हो। अब यहाँ पे जो ये US commission on international religious freedom है, जिसको U S C I R F बोलते हैं, यह एक इंडिपेंडेंट बाईपार्टिसन कमीशन है और ये सेपरेट है, स्टेट डिपार्टमेंट के ऑफिस से अलग होता है और यही देता है आपको इंटरनेशनल रिलीजियस फ्रीडम रिपोर्ट, और इसी ने डाउनग्रेड किया है इंडिया को। और यहाँ पे सीन ऐसा है कि जो सेक्रेटरी ऑफ स्टेट है, जो कि अभी माइक पोम्पियो हैं, यह ऑब्लाइज नहीं होते, इनको कोई ज़रूरत नहीं है कि इसी इनकी रिकमेंडेशन को हंड्रेड परसेंट फॉलो करें। तो ये भी एक बात आ जाती है। और इन्होंने जो, जो भी स्पीच दी थी, जो स्पीच जो उन्होंने एक तरह से रिपोर्ट को अनरावल किया था, तो उस टाइम पे इंडिया का ना-, नाम इन्होंने कहीं पे भी साइट नहीं किया। हाँ, भले इन्होंने निगेटिव एग्जाम्पल्स और पॉजिटिव डेवलपमेंट्स भी दिया है, पर इसमें इंडिया का साइट नहीं किया था। तो अब देखना है आगे कि वो क्या वो इस चीज़ को इंप्लीमेंट करते हैं या नहीं, तो इन्हीं पे डिपेंड करेगा।
अब आगे यहाँ पे एक नई गाइडलाइंस दी गई है एक्सॉटिक स्पीसीज से रिलेटेड। तो देख सकते हैं कि सेंटर ने पीपल को बोला है कि वॉलंटरी रिपोर्ट करें अगर ऐसा कुछ होता है तो। और यह ज़रूरत क्यों पड़ी है तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि यह मतलब कोविड वायरस जो है वो एक तरह से जूटोनिक वायरस ही है। तो उस कारण से यहाँ पे वही है कि ग्लोबल कंसर्न एक फैला हुआ है कि किस तरह से इलीगल वाइल्ड लाइफ ट्रेड और जूटोनिक डिजीजेज को कंट्रोल किया जाए। और यहाँ पे वही चीज़ है डिजीज, यहाँ पे अगर आप देख सकते हैं कि ministry of environment forest and climate change that is M O E F C C, इन्होंने ही एक एडवाइजरी दी है जिसमें हम लोग एग्जॉटिक लाइफ स्पीसीज का जो भी इंपोर्टिंग है उसको डायरेक्शन उसके लिए इन्होंने दिया है और गाइडलाइंस दिया है। अब यहाँ पे आगे उन्होंने वही बोला है कि अगर आप देखिएगा तो एग्जॉटिक लाइफ स्पीसीज में shall be construed to mean only the animals named under the appendices 1, 2 and 3 of the convention of international trade in endangered species that is CITES of wild fauna and flora. ठीक है, तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि जो फौना और फोरा होंगे, फ्लोरा होंगे जो कि साइट्स में आएंगे और जो कि अपेंडिसेस 1, 2 एंड 3 में आएंगे उन्हीं का यहाँ पे जो है ट्रांसपोर्ट मतलब एक तरह से इंपोर्ट किया जा सकेगा। और वही है कि अगर आप देखोगे तो जो भी species wild life protection act 1972 में आते हैं उनको ट्रेड नहीं किया जा सकता। तो इस पर्टिकुलर पॉइंट को आप बिल्कुल ध्यान में रखिएगा prelims पर्सपेक्टिव से। इसके बाद जो नेक्स्ट आर्टिकल है उसमें बोला गया है कि virus may have emerged in August. तो यह किस बेसिस पे कहा जा रहा है ये भी देखने की ज़रूरत है। और ये वॉशिंगटन की रिपोर्ट है, आप समझ सकते हैं कि वो मतलब ऑब्वियसली यूएसए तो हमेशा से ये पॉइंट उठा ही रहा है। तो यहाँ पे बोला गया है कि अगर आप देखोगे तो बहुत ज़्यादा सर्ज पाया गया था hospital visits and internet searches of COVID nineteen symptoms जो कि चाइना सिटी के हैं, वुहान के सिटी में। और यहाँ पे वही सजेशन अगर आप देखोगे तो कोरोना वायरस के सजेशन से रिलेटेड सब कुछ एक तरह से सर्कुलेशन अगस्त 2019 में ही स्टार्ट हो गया था। तो इसी बेसिस पे यहाँ पे वही बोला जा रहा है कि हो सकता है कि वो अगस्त के टाइम पे ही यह जो यहाँ पे जो है स्टीप इंक्रीज हो गया होगा और उसी टाइम से स्टार्ट हुआ होगा और फिर दिसंबर के टाइम पे यहाँ पे पीक माना जा सकता है। तो यह हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि चाइना हमेशा से यह बोलता है कि वुहान के हुनान सी फूड मार्केट से यह दिसंबर 2019 में स्टार्ट हुआ, पर अब वही है कि स्पेकुलेशन ऐसे बनाए जा रहे हैं कि हो सकता है यह अगस्त 2019 से ही स्टार्टेड था और दिसंबर में जाके इसका पीक आया है। तो अब देखते हैं कि अब इसको सही से वो प्रूव कर पाते हैं या नहीं। तो अब हम लोग नेक्स्ट आर्टिकल को देखते हैं। अब यह जो आर्टिकल है यह इंपॉर्टेंट इसलिए है क्योंकि इसमें एक इंपॉर्टेंट टर्म यूज़ किया गया है, ठीक है। तो यहाँ ट्विटर ने बोला है कि वो जून 19 को एज अ हॉलीडे मार्क करेंगे, ठीक है, और बनाएंगे। तो जैक डॉर्सी ने ही यह डिसाइड किया है, chief executive executive of Square Inc है और, और ट्विटर इंक है, तो इन्होंने डिसाइड किया। अब जून 19 को ही क्यों किया है, तो जून 19 को हम लोग जानते हैं कि Juneteenth मनाया जाता है और इसको बोला गया है कि एक परमानेंट कंपनी वाइड हॉलीडे माना जाएगा यूएस के, यूएस में, जिस, जिससे वो शो कर सके कि वो रेशियल डाइवर्सिटी को सपोर्ट करते हैं, ठीक है। अब Juneteenth के ऊपर में मैंने एक ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ है जो Jhat Pat Series में है, तो उसका लिंक मैं आपको कमेंट सेक्शन में दे दूंगा। आपसे रिक्वेस्ट रहेगी कि आप उस वीडियो को जरूर देखें, क्योंकि देख रहे हैं हम लोग कि ऑलरेडी रेशियल डिस्क्रिमिनेशन से रिलेटेड और रेशियल रेशिज्म से रिलेटेड बहुत सारा कुछ पॉइंट ऑलरेडी उठ चुका है। तो इस रीजन से Juneteenth का आपको पढ़ना काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है और आपको थोड़ी बहुत जानकारी होनी चाहिए, क्योंकि अगर उस पर क्वेश्चन बना तो फिर आप, आप लपेटे में आ जाओगे। तो यहाँ पे हम Juneteenth का जो बेसिक इन्फॉर्मेशन दिया है उसको देख लेते हैं। तो जून 19 को बेसिकली कमोमोरेट किया जाता है US abolition of slavery by president Abraham Lincoln. और अब्राहम लिंकन ने क्या दिया था, तो इमेंसिपेशन प्रोक्लेमेशन दिया था। और इसी में इन्होंने बोला था, अनाउंस किया था कि एक तरह से जो स्लेवरी है उसको अबोलिश कर दिया जाए। पर ये टेक्सास वाले जो रीजन था जहाँ पे स्लेवरी काफ़ी ज़्यादा प्रोमिनेंट था, वहाँ पे ये दो साल बाद that is on June nineteen eighteen sixty five तब जाके वहाँ पे ये इंप्लीमेंट हो गया था after the end of civil war. तो इसी रीज़न से जून नाइनटीन को एक तरह से ब्लैक लोगों के फ्रीडम का के तरह मतलब फ्रीडम डे की तरह मनाया जाता है और यही Juneteenth बोला जाता है। तो इसका मैं वीडियो आपको वीडियो का लिंक दे दूंगा, प्लीज़ आप ज़रूर देखिएगा। नेक्स्ट आर्टिकल हमारा एनबीएफसी से रिलेटेड है। तो यहाँ पे बोला जा रहा है कि एनबीएफसी को रिडम जो भी प्रेशर वो फीस फेस कर रहे हैं उसको रिडेम्पशन करने की ज़रूरत है और RBI reserve bank of India ने बोला है कि वो और भी ज़्यादा सपोर्ट देगी। तो हम लोग ऑलरेडी जानते हैं कि एनबीएफसी सेक्टर जो है वो काफ़ी ज़्यादा लिक्विडिटी क्रंच को फेस कर रहा है और काफ़ी ज़्यादा अगर देखा जाए तो बैंक काफ़ी रिलक्टेंट है कि वो सपोर्ट दें इस इस पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन को, एनबीएफसी को। तो इस कारण से उन्होंने क्या क्या सपोर्ट दिया फिर, तो ऑब्वियसली पैसे के तौर पर अब लोन्स देने की बात कही जा रही है और मोरेटोरियम वगैरह रीपेमेंट से रिलेटेड जो आपको छूट देना था तो वो सब चीज़ें भी दिया गया है, तो इससे सपोर्ट दिया जा रहा है। पर वही है कि इतने सपोर्ट से काम नहीं आएगा। तो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने क्या बोला है कि अब ज़रूरत है कि और भी बियॉन्ड लिक्विडिटी रिलेटेड मेजर से आगे बढ़ें, जिससे जो भी क्रेडिट रिलेटेड वंस हैं, वो जो भी इश्यूज़ हैं उसको सॉर्ट आउट किया जा सके। तो rbi ने यही स्टेप लेने की आगे सोचा है। अब देखेंगे जो भी स्टेप वो लेंगे उसके बेसिस पे फिर आगे हम लोग डिस्कशन करेंगे। और आज का जो आखिरी हमारा आर्टिकल है वो है कि ranking don't reflect the level playing field, और यह किन्होंने बोला है तो वी एस चौहान है। वी एस चौहान कौन है? तो national assessment and accreditation council के चेयरपर्सन है यह, और इन्होंने नैक के हैं। तो इन्होंने बताया है कि अगर आप मैट्रिक्स देखिएगा, metrics like relative cost of education might better reflect Indian priorities. तो यहाँ पे रिलेटिव कॉस्ट के बेसिस पे यहाँ पे बोल रहे हैं कि अगर जो अभी आया है क्यूएस रैंकिंग, जो जिसमें बहुत सारी यूनिवर्सिटीज़ का रैंकिंग आया है, तो उसमें चूंकि स्लिप किया है India QS world university rankings में, तो इनका वही कहना है कि जो उनके मैट्रिक्स यूज़ करते हैं वो मैट्रिक्स एकदम सही नहीं है इंडियन के इंडियन एजुकेशन सिस्टम के हिसाब से। और यहाँ पे वही बोला गया है कि अगर रिलेटिव कॉस्ट ऑफ एजुकेशन को अगर एक तरह से इंक्लूड किया जाएगा तो इंडियन प्रायोरिटीज़ और इंडियन स्ट्रेंथ जो है वो सही तरीके से रिफ्लेक्ट हो पाएंगे। और अभी जो मैट्रिक्स अगर आप देखिए जाएगा, देखा, देखिएगा जो ग्लोबल स्टैंडर्ड्स को यूज़ किया जा रहा है वो एक लेवल प्लेइंग फील्ड नहीं प्रोवाइड करता है, ठीक है। तो ये बेसिक डिटेल्स हमारी हो गई। अब आगे यहाँ पे यही बोला गया है कि अगर आप स्टूडेंट्स जो इंडियन के हैं उनको देखिएगा तो उनके पास काफ़ी ज़्यादा पोटेंशियल होता है, और जो इंडिया से पढ़ते हैं वो बाहर के कंट्रीज़ के कंट्री के यूनिवर्सिटीज़ में बहुत पढ़ते हैं और बहुत सारा एजुकेशन मतलब एजुकेशनल फील्ड में और रिसर्च के फील्ड में काफ़ी ज़्यादा वंडरफुल काम करते हैं। तो इनका यही कहना है कि अगर आप उस बेसिस को अगर आप मेजर कर सकते हैं तो उससे आपको आइडिया लगेगा कि इंडियन यूनिवर्सिटीज़ कितने अच्छे हैं। अब यहाँ पे नेशनल इंस्टीट्यूशन रैंकिंग फ्रेमवर्क जो 2016 में लॉन्च हुआ था उसमें यहाँ पे बताया जा रहा है कि उसका जो फोकस है वो डिफरेंट है most of the world rankings है। और अगर आप देखिएगा तो एन आई आर एफ जो है वो ज़्यादा वेटेज देता है उन पैरामीटर्स को जो कि that even elite institutional जो एक तरह से इंस्टीट्यूशंस हैं वो स्ट्रगल करते हैं उसको मीट करने में। तो यहाँ पे वही बताया जा रहा है कि instead the N I F uses कौन से पैरामीटर्स, तो कौन पैरामीटर्स यूज़ करते हैं जो स्टूडेंट फैकल्टी स्ट्रेंथ हो गया, रिसर्च के बेसिस पे, पेटेंट और पेपर्स के बेसिस पे, geographical disability, socio economic diversity, तो इन सब बेसिस पे एन आई आर एफ जो है यह करता है। तो वही है कि अब यह जो रैंकिंग है और इस रैंकिंग को अगर एक लेवल पे लाया जाए तो उससे वही होगा कि हम लोग के पास एक बेटर रैंकिंग होगा और एजुकेशन सेक्टर में फिर डेवलपमेंट को हम लोग माप भी सकेंगे।
तो हमने सारे इंपॉर्टेंट आर्टिकल्स को आज देख लिया। आज ज़्यादा आर्टिकल्स थे इसलिए वीडियो थोड़ा लंबा हो गया है, तो प्लीज़ उसके लिए आप ये मतलब मत सुनाने मत लगिएगा, आप बियर कर लीजिएगा क्योंकि ज़्यादा आर्टिकल्स हैं तो ऑब्वियसली ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रहेगी आपके पास। तो चलिए अब इस वीडियो को हम लोग रैप अप करते हैं और आपसे नेक्स्ट वीडियो जो रहेगा Government Schemes का, वो हो सकता है कि बारह तक आ जाए या हो सकता है थोड़ा डिले भी हो जाए, क्योंकि अभी मुझे थोड़ा घर, घर पर भी काम है, तो इस कारण से मैं उसको पहले सॉर्ट आउट कर लूँगा, फिर उसके बाद मैं वापस से वो वीडियो बना के आपको डाल दूँगा। ठीक है, तो चलिए अब आपसे अ, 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 मतलब विदा लेने का टाइम आ गया, तो अब आराम से आप पढ़िए और stay safe and study hard.